Morning students, myself doctor Bharat Singh Meena from government college Kota. आज हम नॉन Aqueous Solvents के अंतर्गत जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो हमारा टॉपिक रहेगा द्रव अमोनिया में संपन्न होने वाली रासायनिक अभिक्रियाएँ, जिसे हम कहें chemical reactions occurring in liquid ammonia. तो द्रव अमोनिया में किस प्रकार से रासायनिक अभिक्रियाएँ संपन्न होती हैं, उसके विभिन्न प्रकारों का हम यहाँ डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आप देखिए कि यहाँ पर जो उपयोग होगा विलायक के रूप में वो आपका द्रव अमोनिया रहेगा, और ये द्रव अमोनिया विलायक के रूप में रहते हुए अभिक्रियाओं को किस प्रकार से कंप्लीट करेगा, तो उसमें जो पहला टाइप है वो है विनिमय एवं विनिमय अथवा अवक्षेपण अभिक्रियाएं, जिसे हम कहें प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस। इसमें क्या होगा, जल तथा द्रव अमोनिया में पदार्थों की विलेयता में अंतर के कारण जो सॉल्युबिलिटी होगी उसमें डिफरेंस के कारण द्रव अमोनिया में ऐसी कई अभिक्रियाओं को संपन्न कराया जा सकता है जो अन्य विलायक जल में संभव नहीं होती हैं। ऐसी कुछ प्रमुख मुख्य रिएक्शंस हैं। देखिए, ये द्रव अमोनिया आपका सॉल्वेंट है, इसमें क्या होगा, potassium iodide K I plus ammonium chloride N H four C L के सॉल्यूशन मिलाने पर जो प्रेसिपिटेशन बनेगा वो आपका के सी एल का श्वेत वाइट प्रेसिपिटेट हमें प्राप्त होगा। यहाँ पर आपका सॉल्वेंट द्रव अमोनिया है, K I potassium iodide plus N H four C L, इन दोनों का सॉल्यूशन, और जब इनकी रिएक्शन हुई तो यहाँ पर जो प्रेसिपिटेशन प्राप्त हुआ है, ये जो नीचे की तरफ एरो का निशान लगा हुआ है ये आपका प्रेसिपिटेशन है पोटेशियम क्लोराइड के सी एल और एन एच फोर आई भी बना। इसी प्रकार से दूसरा उदाहरण देखें आप, द्रव अमोनिया में विभिन्न नाइट्रेटों के विलयनों में यदि अमोनियम ब्रोमाइड अथवा अमोनियम आयोडाइड को मिलाया जाए तो जो धातुएँ हैं उनके ब्रोमाइड और आयोडाइड अवक्षेपित होते हैं। उदाहरण देखें आप, ये स्ट्रोंशियम नाइट्रेट है और इसके साथ अमोनियम ब्रोमाइड को मिलाया गया है और ये आपका द्रव अमोनिया है सॉल्वेंट के रूप में। तो आप देखिए यहाँ पर जो मेटल है आपकी स्ट्रोंशियम, इसका ब्रोमाइड आपको प्राप्त अवक्षेप के रूप में हो रहा है स्ट्रोंशियम ब्रोमाइड। इसी प्रकार से जिंक नाइट्रेट देख लीजिए, zinc Z N N O three का होल टू एस, और यहाँ पर अगर ये, ये अमोनियम आयोडाइड मिला दिया जाए, ये मिलाया गया है अमोनियम आयोडाइड और ये आपका सॉल्वेंट है एन एच थ्री द्रव अमोनिया है। तो यहाँ पर जो धातु है, धातु कौन सी है आपकी? जिंक। तो इसका आपको आयोडाइड अवक्षेपण के रूप में प्राप्त हो रहा है जेड एन आई टू। इसी प्रकार से अन्य रिएक्शंस भी देखिए आप, द्रव अमोनिया में अगर सोडियम कार्बामेट का अवक्षेपण किस प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है, तो आप देखिए ये N H four N H two C double O plus यहाँ पर जो रिएक्शन कराएंगे इसकी सोडियम नाइट्रेट के साथ कराएंगे, तो यहाँ पर सोडियम कार्बामेट का ये प्रेसिपिटेशन आपको प्राप्त हो रहा है N A N H two C double O. ये सोडियम कार्बामेट है और ये आपको रिएक्शन अमोनिया, अमोनियम और N H two C double O इन दोनों के साथ ये एक पूरा कॉम्प्लेक्स है। इसकी रिएक्शन अगर N A N O three sodium nitrate के साथ हुई तो ये सोडियम कार्बामेट आपको प्रेसिपिटेशन के रूप में प्राप्त हुआ और इसी के साथ अमोनियम नाइट्रेट भी। इसी प्रकार से द्रव अमोनिया में आप देखें अमोनियम सल्फाइड का विलयन magnesium, zinc, cadmium, manganese, cobalt, silver, lead, mercury और बिस्मथ, कॉपर एंड बेरियम आदि धातुओं के नाइट्रेटों के विलयन में से इन धातुओं के सल्फाइडों को अवक्षेपित कर देता है। अब देखिए अमोनियम सल्फाइड एन एच फोर का whole two S S plus A G N O three की जब रिएक्शन करवा रहे हैं द्रव अमोनिया में तो ये, ये ए जी टू एस प्राप्त हो रहा है अवक्षेप के रूप में। इसी प्रकार से आप कैडमियम के साथ कराएंगे तो कैडमियम का अवक्षेप प्राप्त हो रहा है। तो इन धातुओं के सल्फाइड को भी द्रव अमोनिया सॉल्वेंट के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। अन्य उदाहरण भी इसके साथ हैं ए जी एन ओ थ्री की रिएक्शन के, कैडमियम नाइट्रेट की रिएक्शंस के। तो यहाँ भी ये जो धातुएं सिल्वर और कैडमियम इनके अवक्षेप आपको प्राप्त हो जाएंगे। इसी प्रकार से द्रव अमोनिया में अगर पोटेशियम एल्कोक्साइडों की विभिन्न धात्विक लवणों के साथ क्रिया कराने पर धात्विक एल्कोक्साइड अवक्षेपित प्राप्त होते हैं, जैसे बेरियम नाइट्रेट है। बेरियम नाइट्रेट की अगर यहाँ पर ये एल्कोक्साइड है पोटेशियम, तो यहाँ पर जब इन दोनों की रिएक्शन होगी तो आपको जो रिएक्शन होने पर प्राप्त होगा वो धात्विक, जैसे बेरियम है तो बेरियम का एल्कोक्साइड अवक्षेप के रूप में प्राप्त हो रहा है। इसी प्रकार से अन्य देखें कई विलयशील धात्विक हैलाइड द्रव अमोनिया में संकुल एमीन लवणों के रूप में भी प्रेसिपिटेट किए जा सकते हैं। देखिए एन ए सी एल और कैल्शियम नाइट्रेट एन एच थ्री के साथ रिएक्शन करके ये संकुल एमीन लवण के रूप में प्राप्त हो रहा है। सी ए एन एच थ्री का होल एट और सी एल टू, ये आपका एक संकुल एमीन लवण है।
अब दूसरा जो टाइप है जो द्रव अमोनिया सॉल्वेंट के माध्यम से रिएक्शंस कंप्लीट होती है, उसमें है द्रव अमोनिया की प्रोटॉन ग्राही के रूप में अभिक्रियाएं, reactions of liquid ammonia in the form of a proton acceptor. यहाँ क्या होगा कि जो द्रव अमोनिया है उसमें दुर्बल अम्लों अथवा उदासीन प्रो उदासीन योगों यौगिकों से प्रोटॉन ग्रहण करने की जो प्रवृत्ति होगी वो कैसी होगी, फास्ट होगी, तीव्र होगी। जल के अणुओं से प्रोटॉन ग्रहण करने की प्रबल क्षमता होने के कारण ही जल में अमोनिया की अत्यधिक विलयशीलता होती है। किस कारण से? जो जल के अणु हैं उनसे प्रोटॉन ग्रहण करने की प्रबल क्षमता के कारण। अब आप देखेंगे कि यहाँ देखें एन एच थ्री है और एच टू ओ, अब इससे प्रोटॉन ग्रहण करेगा और प्रोटॉन ग्रहण कर, करने के कारण एन एच थ्री किसमें परिवर्तित हो गया है, N H four plus ammonium में, और ये प्लस ओ एच माइनस ये हाइड्रोक्साइड आयन के रूप में आपको रिमेनिंग बचा हुआ है। अब प्रोटॉन ग्रहण करने की प्रबल क्षमता के कारण ही द्रव अमोनिया में क्या होगा कि कई पदार्थ प्रबल अम्लीय व्यवहार दर्शाएंगे, जो जलीय माध्यम में कैसे होंगे, या तो उदासीन होंगे या दुर्बल क्षारीय होंगे या दुर्बल अम्लीय होंगे। लेकिन द्रव अमोनिया में वही पदार्थ आपको कैसा बिहेवियर शो करेंगे, स्ट्रॉन्ग एसिड के रूप में बिहेवियर शो करते हैं। उदाहरण के तौर पे आप देखें तो यहाँ एसिटिक एसिड जो जलीय माध्यम में कैसा है, दुर्बल अम्लीय पदार्थ है, क्योंकि इसके अणु जलीय माध्यम में जो सॉल्वेंट जल है के धनायनों की अत्यंत कम मात्रा को मुक्त करते हैं, जबकि द्रव अमोनिया की प्रोटॉन ग्रहण करने की प्रबल शक्ति के कारण क्या होगा कि जो एसिटिक अम्ल के अणु हैं, अणुओं में से विलायक धनायनों की अत्यधिक मात्रा मुक्त होती है। आप देखें यहाँ ये एसिटिक अम्ल है और एच टू ओ सॉल्वेंट के रूप में कार्य कर रहा है, तो यहाँ पर C H three C double O minus और ये हाइड्रोनियम, और इसको आप के वन से शो कर रहे हैं, और यही एसिटिक एसिड अगर द्रव अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर जो के टू प्राप्त होगा ये इससे के वन से बहुत अधिक प्राप्त होगा। तो इसका मतलब अमोनिया में जो प्रोटॉन ग्रहण करने की शक्ति है वो एच टू ओ की तुलना में बहुत अधिक है एसिटिक एसिड के साथ।
तो हम इसको इस प्रकार से कह सकते हैं कि जलीय माध्यम में से तो एसिटिक एसिड अत्यंत दुर्बल अम्ल है, लेकिन द्रव अमोनिया में ये प्रबल अम्ल की भांति व्यवहार करता है। इसी प्रकार से एसिटेमाइड तथा यूरिया जलीय माध्यम में कैसे हैं? दुर्बल क्षारीय होते हैं, लेकिन द्रव अमोनिया में इनका व्यवहार कैसा होगा? अम्लीय होगा। अब देखें यहाँ पर ये आपका C H three C O N H two acetamide है और एन एच थ्री से रिएक्शन कर रहा है और ये बन रहा है C H three C O N H minus plus ammonium plus. इसी प्रकार से यूरिया, यूरिया ये तो एसिटेमाइड के साथ रिएक्शन हो गई। अब यूरिया के साथ रिएक्शन देखें N H two C O N H two, तो ये एन एच थ्री का व्यवहार कैसा हो जाएगा? इनमें यूरिया का व्यवहार एन एच थ्री के साथ अम्लीय व्यवहार हो जाएगा और ये N H two C O N H, क्योंकि यूरिया क्या कर रहा है, एक हाइड्रोजन आयन दे रहा है और ये अमोनिया उसको ग्रहण कर रहा है, तो इसका व्यवहार यूरिया का कैसा हुआ, अम्लीय व्यवहार हो गया। इसी प्रकार से आप तीसरा एग्जाम्पल देखें, सिल्वर एमाइड भी जलीय विलयन में दुर्बल क्षारीय होता है, लेकिन द्रव अमोनिया में इसका जो व्यवहार होगा वो अम्लीय होगा। ध्यान रखें, जलीय विलयन में तो सिल्वर एमाइड का व्यवहार कैसा होगा, दुर्बल क्षारीय, लेकिन द्रव अमोनिया में इसका व्यवहार बिल्कुल विपरीत होगा, अर्थात अम्लीय होगा। देखिए ए जी एन एच टू ये सिल्वर एमाइड है, एन एच थ्री के साथ रिएक्शन कर रहा है और ए जी एन एच टू का होल टू एस माइनस बना रहा है और ये एन एच फोर प्लस, क्योंकि यहाँ ए जी एन एच टू ने अपना एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, डोनेट कर दिया है, सॉरी एक हाइड्रोजन आयन डोनेट कर दिया है और वो किसने ग्रहण किया है, एन एच थ्री ने, इसलिए ये हो गया एन एच फोर प्लस। इसी प्रकार से आप अन्य रिएक्शंस देखेंगे, अमोनीकरण अभिक्रियाएं तथा अमोनिएटों का बनना, ammoniation reactions and formation of ammoniates. इसमें क्या होगा कि इन अभिक्रियाओं में जो विलायक है, द्रव अमोनिया के कुछ विलेय पदार्थ के अणुओं के साथ किसी भी प्रकार की रासायनिक बंध द्वारा जुड़े रहते हैं। जो विलायक होंगे, विलायक द्रव अमोनिया के अणु विलेय पदार्थ के अणुओं के साथ, दोनों के अणुओं के साथ कोई ना कोई केमिकल बॉन्ड होगा जिससे वो जुड़े रहते हैं। और इनमें द्रव अमोनिया के अणु इलेक्ट्रॉन दाता के रूप में कार्य करेंगे। ध्यान रखें, द्रव अमोनिया यहाँ विलायक के रूप में कार्य कर रहा है तो उसके जो मॉलिक्यूल हैं वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के रूप में कार्य करेंगे, जबकि जो सॉल्यूबल पदार्थ होगा, विलेय पदार्थ होगा, उसके अणु एक परमाणु द्वारा अवश्य होता है जो इलेक्ट्रॉन ग्राही के रूप में कार्य कर सकें। ये ध्यान रखें, एक परमाणु ऐसा अवश्य होगा जो इलेक्ट्रॉन ग्राही के रूप में कार्य करेगा और इस प्रकार की अभिक्रियाओं के रिजल्ट जो हमें प्राप्त होंगे उनको हम कहेंगे अमोनिएट, जो वास्तव में द्रव अमोनिया तथा विलेय पदार्थ के एडक्ट्स होंगे, योगोत्पात होंगे। और इसके कुछ मेन एग्जाम्पल्स को देखने के बाद हमें ये और अच्छे से समझ में आएगा। देखिए एस ओ थ्री और एन एच थ्री, तो यहाँ पर इन दोनों की रिएक्शंस होने के बाद ये सल्फर डाइऑक्साइड एस ओ टू और ये बन रहा है आपका एन एच टू। इसी प्रकार से एस आई एफ फोर और टू एन एच थ्री की रिएक्शन से S I F four two N H three यहाँ पर आपको बन रहा है, ये योगोत्पात है। और इसी प्रकार से B F three N H three की रिएक्शन के बाद B F three N H three आपको प्राप्त हो रहा है, ये भी एक योगोत्पात है। अमोनिया जल की तुलना में कैसा है, एक उत्तम इलेक्ट्रॉन दाता है। और जलयोजित संकुल आयन यदि द्रव अमोनिया के संपर्क में आए तो जल के अणुओं का अमोनिया अणु द्वारा क्या हो जाएगा, रिप्लेसमेंट हो जाएगा, प्रतिस्थापन हो जाता है। आप देखें यहाँ पर सी यू एच टू ओ का whole four two plus plus four N H three, तो C U N H four का होल प्लस टू प्लस बन रहा है और प्लस एच टू ओ आपको प्राप्त हुआ है। तो ये रिप्लेसमेंट हो गया, एच टू ओ तो यहाँ एन एच थ्री के स्थान पर आ गया और N H three H two O के स्थान पर आ गया। इसी प्रकार से ए जी एच टू ओ का whole two H two plus है और एन एच थ्री के साथ रिएक्शन कर रहा है, तो ए जी एन एच थ्री का होल टू एस हो गया है उत्पाद में, एच टू ओ बाहर निकल गया, N H three H two O के स्थान पर आ गया और H two O N H three के स्थान पर आ गया प्लस एच टू ओ। तो ये आपने देखा कि किस प्रकार से आपको जो रिएक्शंस हैं उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के उदाहरणों के माध्यम से डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की रिएक्शंस को समझा जा सकता है। जिसमें सबसे पहले आपने देखा था कि जो विनिमय अथवा अवक्षेपण अभिक्रियाएं आपने देखा उसमें प्रेसिपिटेशन प्राप्त हो रहे हैं, जैसे के आई और N H four C L की रिएक्शन देखी, उसमें के सी एल का प्रेसिपिटेशन प्राप्त हो रहा है क्योंकि वो विनिमय या प्रेसिपिटेशन टाइप की रिएक्शंस हैं और उसमें जो आपका सॉल्वेंट था वो द्रव अमोनिया है। जितने भी उदाहरण देखे अपन ने स्ट्रोंशियम नाइट्रेट और अमोनियम ब्रोमाइड का देखा, वहाँ भी आप वहाँ भी आपको स्ट्रोंशियम ब्रोमाइड के रूप में अवक्षेपण प्राप्त हुआ क्योंकि उसका नाम ही रिएक्शंस का विनिमय या अवक्षेपण अभिक्रिया है। इसी प्रकार से द्रव अमोनिया की प्रोटॉन के ग्राही के रूप में रिएक्शंस देखी तो यहाँ पर एच टू ओ और जल के साथ रिएक्शंस देखी तो उसमें N H three H two O से प्रोटॉन ग्रहण कर रहा है और अमोनियम बन रहा है।
उसके अन्य उदाहरण भी देखे आपने, एसिटिक एसिड की रिएक्शंस एच टू ओ और एन एच थ्री के साथ देखी। एच टू ओ की तुलना में N H three acetic acid से ज़्यादा प्रबल शक्ति से प्रोटॉन को ग्रहण करता है, ये भी हमने इस एग्जाम्पल के माध्यम से समझा। ठीक इसी प्रकार से एसिटेमाइड और यूरिया की रिएक्शंस द्रव अमोनिया के साथ देखी, तो यहाँ पर ये जो एसिटेमाइड और यूरिया हैं उनका व्यवहार एसिड के रूप में देखने को मिला। और इसके साथ ही हमने जो लास्ट रिएक्शंस डिस्कस की है वो है हमारा अमोनीकरण अभिक्रियाएं और तथा अमोनिएटों का बनना। तो यहाँ पर जो प्रोडक्ट योगोत्पाद के रूप में बनते हैं वो भी आपको देखने को मिला, S I F four plus N H three, B F three plus N H three. और साथ ही हमने रिप्लेसमेंट रिएक्शंस के भी उदाहरण देखे, सी यू एच टू का whole four plus N H three के साथ रिएक्शंस देखी तो यो प्रोडक्ट में किस प्रकार से उन दोनों का एक्सचेंज हो रहा है। इसी प्रकार से A G H, A G H two का whole two S plus N H three की रिएक्शन देखी तो वहाँ भी उन दोनों का किस प्रकार से रिप्लेसमेंट हो रहा है। तो ये आपने डिफरेंट टाइप की रिएक्शंस को समझा और ये डिफरेंट टाइप की रिएक्शंस थी। ये सारे रिएक्शंस के जो सॉल्वेंट थे वो द्रव अमोनिया, तो द्रव अमोनिया में जो रिएक्शन संपन्न हुई उसके कुछ टाइप आज हमने डिस्कस किए हैं। Thank you so much.